गाइज अगर आप मेरे पहले की वीडियो देखे होंगे ना, Vivo V twenty nine five G के बारे में मैंने जो वीडियो बनाई हुई थी, और आज की वीडियो देखिएगा और यूट्यूब पे अन्य वीडियो आप देखिएगा, आपको वहाँ पे डिफरेंस मालूम हो जाएगा। अभी जो है ना vivo ने अपनी पूरी स्पेसिफिकेशन के बारे में जानकारी ऑफिशियली दे दी है, और ये चीज़ें मैंने पिछले की वीडियो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ था कि पूरी जानकारी V29 को लेके अभी तक उपलब्ध नहीं कराई गई थी। तो चलिए क्या-क्या इनमें फीचर्स हैं, सारी लीक्स आ चुकी हैं, तो हर एक चीज़ के बारे में डिटेल से आपको जानकारी देने वाला हूँ। काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है गाइज, और ख़ास करके मैं बताऊँ ना, तो जब इसका बैक देखेंगे ना, बैक में जो कैमरा का है उसका डिज़ाइन जो लुक दिया है ना, वो काफ़ी स्टैंडर्ड लगता है, यानी वो अपने तरफ में काफ़ी आकर्षित करता है। खास करके कहें तो लड़कियों को एक काली काफ़ी जो है अट्रैक्ट करता है। तो इसमें क्या क्या फीचर्स मिलने वाले, six point six seven eight inch का क्वाड अमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, जिसका रिफ्रेश रेट एक सौ बीस हर्ट्ज का होगा। वहीं इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सात सौ अठहत्तर जी का प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, और अन्य वीडियो आप देखेंगे तो उसमें बताया गया है क्या कि एट जनरेशन टू या एट जनरेशन थ्री का प्रोसेसर यानी चिपसेट मिलने वाला है। तो भाई गलत है, इसमें आपको जो ने, जो मैं बता रहा हूँ वही चीज़ें मिलेगी। आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी इंटरनल स्टोरेज होगा गाइस। इसकी प्राइस थोड़ी सी महंगी पड़ सकती है, क्योंकि पैंतालीस हज़ार रुपये तक इसकी प्राइस पड़ने वाली है। लेकिन स्मार्टफोन भी काफ़ी दमदार है ना, इसलिए भाई vivo का तो एक चीज़ काफ़ी अच्छा लगता है मुझे कि vivo हैंग नहीं करता है, और इसकी कैमरे की क्वालिटी वगैरह वगैरह जो फीचर्स होते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो बाकी के फीचर की बात करें, एंड्रॉयड तेरह पे वर्क करने वाला है। इसमें आपको रियर में ट्रिपल कैमरा मिलेगा, पचास आठ और दो का। वहीं फ्रंट में भी आपको पचास मेगापिक्सल का कैमरा दिया है। कमाल है गाइस यार, बैक से आप जितनी क्वालिटी अच्छी आएगी उतनी क्वालिटी समझिए आप फ्रंट से भी आपको मिलने वाली है। तो सेल्फी लेने वालों को तो बल्ले बल्ले है। इसलिए मैंने कहा कि लड़कियों को ये स्मार्टफोन काफ़ी अट्रैक्ट करता है, क्योंकि उन्हें काफ़ी ज़्यादा सेल्फी लेना है इसलिए। और इसमें जो है कि चार हज़ार छः सौ एम एच की बैटरी मिलने वाली है। तो जो भी फीचर्स थे, जो भी स्पेसिफिकेशन थे गाइज, मैंने सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन कर दी है। जानकारी की कैसी लगी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।